नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। Rahul Gandhi ने फिर वही काम किया जिसके लिए वो जाने जाते हैं। अब उनको लग रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी को अगर हराना है, भारतीय जनता पार्टी को अगर सत्ता से दूर रखना है, चुनाव अगर कांग्रेस पार्टी को जीतना है, तो इसके लिए अब उन्होंने अमेरिका से मदद की गुहार लगाई है। अब तक तो ये चाइना के एजेंट की तरह बयानबाजी कर रहे थे, इमरान खान के भाई की तरह उनकी मदद कर रहे थे हिंदुस्तान को बदनाम करने में, लेकिन आज उन्होंने एक और कमाल किया है। दरअसल आज वो बहुत ज़्यादा वेबिनार कर रहे हैं अपने आप को एक इंटेलेक्चुअल साबित करने के चक्कर में। तो एक नया वेबिनार आज हुआ, उसमें Nicholas Burns, ये अमेरिकन डिप्लोमेट हैं, अमेरिका के वो एम्बेसडर रहे हैं ग्रीस के अंदर। वो आजकल हार्वर्ड के John F Kennedy school of government में वो इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के प्रोफेसर हैं, जाना माना नाम है डिप्लोमेसी के क्षेत्र में। और उनके साथ जब ये बातचीत कर रहे थे Rahul Gandhi, तो उन्होंने <laughs> अजीबोगरीब प्रस्ताव रख दिया। पूरी वेबिनार के दौरान इन्होंने प्रधानमंत्री मोदी, बीजेपी के खिलाफ कई सारे बातें तो कही, वो तो जायज़ है, कोई बात नहीं, लेकिन जब ये सब कुछ खत्म हो गया, जब Nicholas Burns ने अपने भाषण को बता दिया, वो सारी बातें जब वो कह चुके थे, फिर अचानक से Rahul Gandhi का ज्ञान चक्षु खुलता है और वो कहते हैं कि मैं आखिरी में कुछ कहना चाहता हूं। और ये क्या कहे, जरा पहले इसको देखिए कि उन्होंने क्या दरअसल कहा वहां पे। I do not hear anything from US establishment about what is happening in India. If you are saying partnership is democracy is, I mean, what's your view on what is happening here? अब देखिए, वो ये कह रहे हैं कि अगर आप हिंदुस्तान और अमेरिका डेमोक्रेसी की वजह से दोनों देश एक दूसरे से मिल रहे हैं, तो क्या आपको ये पता नहीं चल पा रहा है कि हिंदुस्तान में क्या हो रहा है? आप इसमें कुछ बोलते क्यों नहीं हैं और अमेरिका इसके ऊपर रिएक्ट क्यों नहीं करता है? अब ये बात कोई पाकिस्तानी कह सकता है या हिंदुस्तान का कोई दुश्मन होगा वो ये बात अमेरिका के सामने इस तरह की गुहार लगा सकता है कि हिंदुस्तान में तो डेमोक्रेसी खत्म हो गई है। दरअसल इस तरह का आर्गुमेंट वो पिछले तीन चार महीने से दे रहे हैं कि हिंदुस्तान के अंदर डेमोक्रेसी खत्म हो गई। अरे भाई, डेमोक्रेसी खत्म हो गई तो आप केरल में धूप में क्यों घूम घूम कर लोगों से वोट मांग रहे हैं? आपको नहीं मांगना चाहिए। और दलील क्या दे रहे हैं इस वेबिनार में? फिर उन्होंने वही घिसी पिटी बात जिसका ना कोई आधार है ना कोई तर्क है, वो कह रहे हैं कि भाई हिंदुस्तान में जो मीडिया और जुडिशरी दोनों ही सरकार की गुलाम हो गई है, पूरी तरीके से बीजेपी ने मीडिया को कंट्रोल कर लिया है, जुडिशरी के ऊपर भी उन्होंने इस तरह का सवाल उठाया है। अब ये तो बिल्कुल ही आश्चर्यचकित करने वाली बात है। इस देश का जो सबसे बड़ा अपोजिशन दल है उसका लीडर ये कह रहा हो कि हिंदुस्तान के अंदर में डेमोक्रेसी नहीं है, जुडिशरी इंडिपेंडेंट नहीं है, तो फिर आप मास मूवमेंट क्यों नहीं करते? आपके साथ लोग क्यों नहीं है? या हिंदुस्तान ही, हिंदुस्तान के लोग ने ही डेमोक्रेसी को भुला दिया है? अगर जो बातें Rahul Gandhi कह रहे हैं कि हिंदुस्तान में तो सब कुछ खत्म हो गया, अगर ये बात सही है तो फिर आपको ये कहना चाहिए कि भाई हिंदुस्तान के लोगों ने ही इनको मान लिया, फिर अचानक बीजेपी क्यों चुनाव जीत रही है? तो इसके लिए उन्होंने फिर एक दलील दी। इस वेबिनार के अंदर उन्होंने असम की उस घटना के बारे में जिक्र किया कि बीजेपी के उम्मीदवार की गाड़ी के अंदर ईवीएम मिल रहे हैं। अरे भाई, ईवीएम के साथ कुछ छेड़खानी हुई, क्या हुआ? आप झूठ कहेंगे, वो भी इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म के ऊपर जाकर के आप इस बात की, इस तरह की बातें करेंगे कि भाई यहाँ पे जो ईवीएम्स हैं वो सरकार चलाने वाली पार्टी अपने हिसाब से मैनिपुलेट करती है। घटना क्या थी? घटना बहुत ही सिंपल था कि जो रिटर्निंग ऑफिसर अपने अलग-अलग तीन चार ऑफिसर्स के साथ वापस लौट रहा था, वो लॉकर रूम के अंदर उन ईवीएम मशीन को जमा करने के लिए जा रहा था। अचानक से गाड़ी की दुर्घटना होती है और वहां पे भीड़ आ जाती है, वहां एक रकस सा क्रिएट हो जाता है, सिचुएशन पैदा हो जाती है और उसके बाद वो मदद के लिए एक गाड़ी को रोकते हैं। उनको मालूम नहीं था कि ये गाड़ी दरअसल बीजेपी के उम्मीदवार की पत्नी के नाम से वो गाड़ी है और इसका वीडियो बन गया और इस पे बवाल मच गया। वहां तो रिकाउंटिंग हो ही रही है। आप एक छोटी सी घटना को लेकर के एक इंटरनेशनल मंच पे जाकर आप इस तरह की बातें करेंगे, हिंदुस्तान के पूरे डेमोक्रेसी के ऊपर ही कीचड़ उछालने की काम करेंगे, तो फिर देश की जनता आप में कैसे विश्वास करेगी? और ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये लगातार Rahul Gandhi की ये आदत सी हो गई है कि जब आप चुनाव जीत नहीं सकते, आपके पास ऑर्गेनाइजेशन चलाने का कोई अक्ल नहीं है, कांग्रेस पार्टी को आपने तबाह और बर्बाद कर दिया, जितने बड़े-बड़े लीडर्स थे उनको आपने गद्दार और बीजेपी का, आपने कांग्रेस के बड़े-बड़े लीडर जिन्होंने अपनी पूरी जवानी कांग्रेस पार्टी को दे दी, 40-40 साल से जो कांग्रेस की सेवा कर रहे थे, उसको आपने एक ही झटके में बीजेपी का दलाल आपने बता दिया। तो आपकी मानसिकता के ऊपर अब सवाल उठना जरूरी है कि क्या आप पब्लिक लाइफ में रहने के काबिल भी हैं या नहीं हैं, या फिर एक जिसको कह सकते हैं कि एक जिद्दी बच्चे की तरह कि जैसे बचपन से कान में ये बता दिया गया हो कि बेटा तुम तो कभी मंत्री मत बनना, तुम सीधे प्रधानमंत्री बनोगे। ये प्रधानमंत्री बनने का जो सपना है क्या इस तरह से पूरा होगा? और जब आप प्रधानमंत्री मोदी से लड़ नहीं सकते तो कभी चाइना के साथ हाथ मिलाते हो। क्यों नहीं बताते कि भाई हिंदुस्तान में डेमोक्रेसी अगर नहीं है तो फिर ये बैठ करके शी जिनपिंग के साथ वो कौन सा करार कर रहे थे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के साथ? ये क्यों नहीं बताते कि जब आर्टिकल 370 हटाया गया तो इमरान खान के बिल्कुल लेफ्टिनेंट की तरह आप हिंदुस्तान में झूठ और वाह और प्रोपेगेंडा कर रहे थे? दरअसल इस Nicholas Burns के सामने जो जिस तरह का उद्गार, अंदर का जो फ्रस्ट्रेशन Rahul Gandhi ने निकाला है, उसकी वजह एक और है। वो वजह है कि बाइडेन सरकार ने हाल में ही हिंदुस्तान के ह्यूमन राइट्स के क्रेडेंशियल्स के ऊपर एक रिपोर्ट जारी की और जिसमें वहां की सरकार ने कहा कि हिंदुस्तान जो कश्मीर के अंदर कर रहा है, जिस तरीके से ग्रासरूट लेवल पे डेमोक्रेसी को बहाल करने की कोशिश की जा रही है, जिस तरीके से वहां पे फ्रीडम और लोगों के वेलफेयर के लिए काम हो रहा है, उसकी तारीफ की गई। और उसकी तारीफ की वजह से इनका सारा जो पिछले 6-7 साल से ये जो तमाशा कर रहे थे अपोजिशन, ये लेफ्ट लिबरल कबाल के साथ मिलके जो पाँच पाँच सौ डॉलर में वाशिंगटन पोस्ट और न्यूयॉर्क टाइम्स में हिंदुस्तान के खिलाफ आर्टिकल लिखते हैं, ये सारी की सारी समस्या, ये जो सब, ये सारा प्रोपेगेंडा वो धरा का धरा रह गया। कभी ये लोग हिंदुस्तान और चाइना और पाकिस्तान के एक्सपर्ट्स के जरिए स्वीडन में वी डेम नाम के एक पता नहीं किस तरह की संस्था है, उसके द्वारा रिपोर्ट जारी कर देते हैं, पूरे दुनिया में आप बवाल मचा देते हैं कि हिंदुस्तान में जो डेमोक्रेसी है ही नहीं, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बराबर हम लोग हो गए हैं, बांग्लादेश में ज्यादा बेहतर डेमोक्रेसी है, हिंदुस्तान में नहीं है। और इस तरह की बातें आप प्रोपेगेंडा करते हो। और जब अमेरिका की तरफ से सरकारी बयान आता है तो आपको ऐसा फ्रस्ट्रेशन होता है कि आप अमेरिका को ही आप कोसने लगते हो कि हिंदुस्तान में देखिए यहाँ तो अपोजिशन, मैं तो चुनाव नहीं जीत पाता। अरे भाई, आप चुनाव नहीं जीत पाते तो इसमें अमेरिका कैसे आपकी मदद कर सकता है? आपको तो देश की जनता के पास जाना होगा। आप देश की जनता के सामने रोइए, गिड़गिड़ाइए, आप कहिए कि आप बहुत अकलमंद हैं, लेकिन आपका वहां बन जाता है मजाक। आप उल्टी पुल्टी बातें करेंगे, मजाक करेंगे, हिंदुस्तान के इंस्टीट्यूशंस के ऊपर सवाल खड़े करेंगे, जुडिशरी के ऊपर आप इस तरह के बयान किस तरीके से दे सकते हैं? आप इलेक्शन कमीशन के ऊपर इस तरह के बयान किस तरीके से दे सकते हैं? और आप सारे तमाम, जैसे आप देखिए कांग्रेस पार्टी का कुछ दिन पहले मैं ट्वीट देख रहा था, सीएजी के ऊपर भी सवाल खड़े कर रहे हैं। तो जितने भी संवैधानिक संस्थाएं हैं उसके ऊपर आप सवाल खड़े कर देते हो। सुप्रीम कोर्ट के ऊपर सवाल, इलेक्शन कमीशन के ऊपर सवाल, सीएजी के ऊपर सवाल, हर चीज में आपको दिक्कत हो रही है। दिक्कत हिंदुस्तान में नहीं, दिक्कत हिंदुस्तान की जनता में नहीं, दिक्कत हिंदुस्तान के सिस्टम में नहीं, दिक्कत हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी में नहीं, दिक्कत Rahul Gandhi के दिमाग में है। दरअसल ये एक ऐसा जिद्दी, जिसको कह सकते हैं कि ब्रैट है, बिगड़ैल बच्चा, जो ये जान रहा है, जिसको समझा दिया गया है कि तुमको आगे प्रधानमंत्री बनना है, उसके नीचे कुछ नहीं, और उस जिद में वो अपनी पार्टी को तो तबाह कर ही रहा है और हिंदुस्तान को भी बदनाम करने की जो इंटरनेशनल साजिश है उसमें वो लिप्त नज़र आ रहा है। ऐसे नेताओं को पहचानना ज़रूरी है जो अपनी सत्ता, अपनी भूख के लिए ये लोग हिंदुस्तान को बदनाम करने के लिए कोई भी मौका नहीं छोड़ते हैं। Rahul Gandhi का क्या होगा ये तो ऊपर वाला जाने, लेकिन अभी जो पांच राज्यों में चुनाव हो रहे हैं, जहां ये धूप में घूम रहे हैं, ये बंगाल क्यों नहीं आ रहे? आपकी डेमोक्रेसी इस तरीके की है कि आप खुद को सेकुलर कहेंगे और फुरफुरा शरीफ के पीरजादा के साथ आप हाथ मिला लेंगे। आपकी डेमोक्रेसी, आपका सेकुलरिज्म इस तरीके का है कि आप केरल के अंदर मुस्लिम लीग से हाथ मिला लेंगे। आपके आपका सेकुलरिज्म, आपकी विचारधारा, आपकी आइडिया ऑफ जो कांग्रेस पार्टी है वो इस तरीके की है कि आप असम के अंदर बदरुद्दीन के साथ जो हार्डकोर इस्लामिस्ट है उसके साथ आप हाथ मिला लेंगे और उसके बाद आप कहेंगे कि हिंदुस्तान में सेकुलरिज्म खत्म हो रहा है। तो बड़े बुजुर्ग बहुत सही कहा करते हैं कि जब आप एक उंगली किसी सामने वाले के ऊपर दिखाते हैं तो तीन तीन उंगलियां आपकी तरफ इशारा करती हैं। Rahul Gandhi से कुछ गुजारिश करना ये हमारी बेवकूफ़ी होगी। ये शख्स ऐसा है जो कभी सुधरने वाला नहीं है और लगातार ये कांग्रेस पार्टी के बड़े-बड़े लीडर्स के लिए ये एक एम्बेरसमेंट बनता चला जा रहा है कि किस तरीके से जिस पार्टी ने सत्तर साल तक इस देश के पॉलिटिक्स के ऊपर राज किया है वो आज इस तरह के शख्स के हाथ में चला गया है। बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि Rahul Gandhi पब्लिक स्पेस ज़रा सा भी डिजर्व नहीं करते हैं। आप देखते रहिए Capital TV, हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।